जय जोहार, JOHAR Raipur में सब्बो दर्शक मन के स्वागत है। मैं हूं बबीता। अब बढ़थन खबर मन डहार। सबले पहले देखथन खबर के सुर्खी मन ला। कैबिनेट के बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसला में लगही मुहर। 31 जनवरी तक आए सब धान ला खरीदी सरकार। राजधानी के थाना मन में नहीं है लेडीज टॉयलेट, एसपी बोलिस बदलही थाना की सूरत। और छत्तीसगढ़ के उर्वशी हा प्रयागराज में गई से सुआ कर्मा, उत्तर प्रदेश में बिखर ही छत्तीसगढ़िया संस्कृति के झलक। अब खबर विस्तार ले। छत्तीसगढ़ में सोमवार के कैबिनेट के बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय ले से। बैठक में निर्णय ले से कि राज्य सरकार है इकतीस जनवरी तक किसान मन के सबो धान ला खरीदी। राज्य सरकार है पचासी लाख मीट्रिक टन ले ज्यादा धान के खरीदी के लक्ष्य रखे है। उन्हें कैबिनेट के बैठक में सबले महत्वपूर्ण फैसला पांचवी अधिसूची क्षेत्र के युवा मन ला जिला स्तर में नौकरी मिले के रही से। शराबबंदी और बिजली हाफ में अगले बैठक में संभावना जताई जाती। मंत्रालय में संपन्न हुए राज्य मंत्रिमंडल के बैठक में सोमवार के कई महत्वपूर्ण निर्णय ले से, जेमा राज्य के किसान मन बर एक बड़े निर्णय ले गे हे। एकर तहत 31 जनवरी तक राज्य के किसान ह जतना भी धान बेची उतना खरीदी करे जाए। ए बार उम्मीद हवे कि खरीदी के लक्ष्य 45 लाख मीट्रिक टन ले ज्यादा 90 लाख मीट्रिक टन के करीब हो सकत है। मंत्रिमंडल में ले गए निर्णय के अनुसार धान के बम्पर पैदावार ला देखत हुए ये बड़े निर्णय ला लेके है कि पुराना बोरा मन में घलो धान के खरीदी होही। उहें अब राज्य सरकार ह जैम पोर्टल के बजाय खुद के पोर्टल तैयार कर एकर माध्यम ले सामान खरीदी करही। एमा कम से कम छह महीना तक के बेरा जरूर लागी, फिर अब तक पुराना पोर्टल ले होवइया असुविधा ले बचे घलो जा सकही।
वैसे हम लोगों ने निर्णय लिया है कि केंद्र सरकार को और पत्र तत्काल भेजेंगे कि हमारे चावल, पूरे चावल को कस्टम मिलिंग के बाद का खरीदी करने की अनुमति दिया जाना चाहिए। धान खरीदी के लिए एक संभावना ये है कि हमारी तैयारी जो थी मार्फेड के द्वारा 75 लाख मीट्रिक टन की थी, तो ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा बोरों के व्यवस्था के संदर्भ में। तो आज के कैबिनेट से ये निर्णय लिया गया कि पुराने बोरों में भी किसानों के पूरे धान को खरीदी की जाएगी।
कैबिनेट के बैठक के बाद मीडिया ले चर्चा करत हुए मंत्री मोहम्मद अकबर ह बताइसे कि राज्य के अनुसूचित बाहुल क्षेत्र में स्थानीय शिक्षित युवा मन ला बेरोजगार ला तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी के पद में होवइया भर्ती में प्राथमिकता दे जाए के घलो निर्णय ले गिसे। एकर पहली घलो भाजपा सरकार ह ऐसे तरह के पहल शुरू करे रहिसे। कांग्रेस सरकार ह ये निर्णय ला अवइया दू बछर बर अउ बढ़ा दे हे। पांचवी अनुसूची क्षेत्र में बस्तर सरगुजा संभाग के अलावा कोरबा जिला ला घलो शामिल करे गे हे।
तृतीय श्रेणी कर्म, तृतीय और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती के संबंध में जो जिला कैडर होता है उसमें, हाँ, पांचवी अनुसूचित क्षेत्र में, उसमें इसके पहले राज्यपाल महोदय की ओर से आदेश पहले से ही प्रभावशील है, उसको दो साल के लिए बढ़ाने का भी निर्णय लिया गया है।
शेड्यूल फिफ्थ अधिसूचित क्षेत्र में।
जो जिला कैडर है उसमें स्थानीय तृतीय और चतुर्थ वर्ग के जो कर्मचारी हैं पांचवी अनुसूचित क्षेत्र के लिए, तो उसको दो साल बढ़ाना है।
भूपेश कैबिनेट की बैठक में महत्वपूर्ण निर्णय तो लिए गए हैं, जिसमें धान खरीदी और तृतीय वर्ग चतुर्थ वर्ग कर्मचारियों पर ध्यान दिया गया है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो लोगों को आशा थी कि बिजली हाफ पर चर्चा होगी और शराबबंदी पर, उस पर रविंद्र चौबे जो संसदीय मंत्री हैं, इशारे में अगले बैठक के लिए कह दिया है। अब देखना होगा कि अगली बैठक तक क्या फैसला सरकार लेती है। deshtv के लिए कैमरा पर्सन एस गणेश के साथ स्वरूप भट्टाचार्य।
मुख्यमंत्री के कार्यशैली में भाजपा ह सवाल उठाए हे। भाजपा सीएम ऊपर मंत्रिमंडल ला दरकिनार करे के आरोप ला लगावत हुए वन मैन शो करार दे हे। उहें सत्ता पक्ष ला भाजपा के बौखलाहट करार दे हे। विधानसभा चुनाव के नतीजा के बाद भाजपा ह काफी संशय की स्थिति में है, तोहे सत्ता में काबिज कांग्रेस ह काफी रिचार्ज महसूस करत। कमोबेश स्थिति माने जाए थे कि भाजपा ह सदमा ले उबरे के कोशिश करत है और कांग्रेस अपन सत्ता में अपन मजबूती ला लेके लगातार फैसला ले जाथे। जेला माने जाथे कि लोकसभा चुनाव के मद्देनजर ये सबो निर्णय ला ले जाथे। भूपेश सरकार कोति ले लगातार करे जात फैसला में भाजपा के कहना हवे कि मुख्यमंत्री bhupesh baghel ह अपन वन मैन शो के तहत पूरा कार्यवाही ला निपटाए में लगे हवे। भाजपा ह साफ तौर में आरोप घलो लगाए है कि मुख्यमंत्री ह अपन ही मंत्रिमंडल ला दरकिनार करत हुए सबो निर्णय में मुहर लगा जाथे। मंत्रिमंडल ला हर निर्णय में शामिल रखना मुख्यमंत्री बर बहुते जरूरी होना चाहिए। फिर ऐसे कोनो जगह नहीं लागत है कि मुख्यमंत्री ह अपन मंत्रिमंडल ले कोनो राय मशविरा करत है। भाजपा ह शासन द्वारा ले गे सबो फैसला में आकलन करे के बात ला कहिसे कि, कि ऐसी स्थिति आघू घलो रही त सत्ता बर एला न फरमानी माने जाही और जनता ह घलो एला नकार दिही।
सरकार पूरी तरह वन मैन शो के आधार पर चल रही है। जो भी फैसले हो रहे हैं वन मैन शो के हिसाब से चल रहे हैं। किसी मंत्री को कुछ मालूम ही नहीं रहता। गृह मंत्री जी को नहीं मालूम है कि एसीबी का चीफ कौन बन रहा है, ईओडब्ल्यू का चीफ कौन बन रहा है। और ऐसा लगता है कि bhupesh baghel जी पूरे प्रदेश में शक्ति का विकेंद्रीकरण अपने हाथ में रखना चाहते हैं। महत्वपूर्ण पदों पर जो नियुक्ति हो रही है उसमें किसी भी अधिकारी, किसी भी मंत्री को भरोसे में नहीं लिया जा रहा। सबसे महत्वपूर्ण बात कि आधी रात को फैसले हो रहे हैं।
आधी रात को फैसला होना कहीं ना कहीं सरकार की एक सोची समझी षड्यंत्र की ओर इशारा करती है। जिस तरह ये तमाम पदों में जो नियुक्ति हो रही है, आधी रात को बड़े बड़े आई एस I P S अधिकारियों के जो तबादले हो रहे हैं, ये सारी इस बात को इशारा करते हैं कि सरकार काफ़ी सोची समझी रणनीति के तहत इस प्रदेश में कार्य कर रही है।
भाजपा के वन मैन शो के जवाब में कैबिनेट मंत्री रविंद्र चौबे हा साफ तौर में अटकल मन ला खारिज करत हुए कहिसे कि भाजपा हा काफी बौखला गे लागत हे और वह ये घलो कहिसे कि बौखलाहट के मसला समझ में तो आत हे, फिर यदि ओकर दल के नेता मन हा कोनो गलती नहीं करे हे त जांच ले घबराए के भाजपा ला जरूरत नहीं है। रविंद्र चौबे हा कहिसे कि मुख्यमंत्री bhupesh baghel सबो ले राय मशविरा कर फैसला लेथे, एमा वन मैन शो के कोनो बात नजर नहीं आथे।
अब मुझे लगता है कि अब भाजपा को जो अपने चश्मे को बदलना चाहिए। सरकार बने अभी एक महीना हुआ है, माननीय मुख्यमंत्री जी जन घोषणा पत्र को लागू करने का निरंतर प्रयास कर रहे हैं और हमारी प्राथमिकता है किसान, हमारी प्राथमिकता है नंबर एक, और नंबर दो, जिन मुद्दों को लेकर के हमने सड़कों पे लड़ाइयाँ लड़ी हैं, जिन मुद्दों को लेकर के हम सदन में अपनी हम लोग हम लोगों ने अपनी बात कही है, और जिस करप्शन से छत्तीसगढ़ की समूची जनता परेशान थी, कुछ एक दो एसआईटी बनने से इतना परेशान भारतीय जनता पार्टी के लोगों को क्यों है, मैं नहीं समझ पा रहा हूं।
बहरहाल प्रदेश में सत्ता के बदलाव के बाद प्रमुख विपक्षी दल भाजपा ह कोनो भी परिस्थिति में भूपेश सरकारों पर आरोप लगाए में पीछे नहीं। हालांकि विपक्ष के भूमिका में एला सही माने जाथे, त उहें सत्ता पक्ष ह घलो लगातार आरोप मन में जवाब देथे। ऐसे में जनता ला लाभ मिले के बात कही जाए तेमा कोनो भी अतिशयोक्ति नहीं होही। देश टीवी पर कैमरामैन एस गणेश के संग स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
छत्तीसगढ़ में घलो सवर्ण ह जल्दी लागू होही, राज्य सरकार ह बात के संकेत दे हे। माने जात है कि ही महीना सवर्ण आरक्षण लागू करे के फैसला राज्य सरकार ले ले सकत है। हालांकि सरकार कोती ले मियाद ल लेके कोनो भी स्पष्ट संकेत नहीं दे है। अब तक गुजरात और झारखंड और उत्तर प्रदेश में सवर्ण आरक्षण लागू करे गए है। अब अवैया लोकसभा चुनाव ला देखत हुए छत्तीसगढ़ में जल्दी सवर्ण आरक्षण लागू हो सकत है। पत्रकार मन ले गोठबात में कैबिनेट मंत्री रविंद्र चौबे ह कहिसे कि केंद्र ले आरक्षण बिल ह पास हो गए है। सदन में हमर कांग्रेस पार्टी है एकर समर्थन करही और हमन ह जल्दी ही सवर्ण आरक्षण कानून ला लागू करबो।
अब इसमें तो बहुत सारी बातें हो गई हैं। आज हमारे राष्ट्रीय महासचिव पुनिया साहब का भी स्टेटमेंट आ गया है और पार्लियामेंट में कांग्रेस पार्टी ने समर्थन किया है। इसका मतलब है हम छत्तीसगढ़ में भी इसको लागू करेंगे। अब समय सीमा और किस तरीके से होगा उसके बारे में आने वाले समय में जब विचार किया जाएगा तो आपको अवगत कराएंगे।
डीजीपी ला बदले जाए में भूपेश सरकार ह भाजपा ऊपर लगातार घेरा दाथे। अब भाजपा के यूपीएससी में शिकायत के बाद भूपेश सरकार ला तलब करे गे हे, जेला लेके मंत्री के कहना हवे कि सबो नियमानुसार हुआ थे। त उहें भाजपा ह पूर्णकालीन डीजीपी के मांग में अड़े हवे।
छत्तीसगढ़ में सत्ता परिवर्तन के संग में ही कई विभाग के अधिकारी मन ह घलो बदलाव निरंतर जारी हवे। एमा सबले ज्यादा नजर प्रदेश के डीजीपी म सबके नजर ह टिके हवे। प्रमुख विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी ह भूपेश सरकार कोती ले डीएम अवस्थी ला रातों रात डीजीपी बनाए म सवाल खड़ा कर दे हे। भाजपा ह एकर शिकायत ला यूपीएससी म घलो कर दे हे। अब यूपीएससी ह सरकार ला तलब घलो कर ले हे। छत्तीसगढ़ म पूर्णकालीन पुलिस महानिदेशक मिले के मार्ग प्रशस्त करे के रद्दा निकलत दिखाई देथे। मुख्यमंत्री bhupesh baghel के पहल के बाद संघ ह लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी ले डीजीपी के चयन करे बर 24 जनवरी के बैठक बुलाए हे। ऐसे संभावना हवे कि यदि राज्य बर स्थायी डीजीपी के नियुक्ति कर दे जाहे। राज्य सरकार ह हाल ही में राज्य के डीजीपी के प्रभार ला डीएम अवस्थी ला सौंपे हे। भाजपा ह लगातार डीजी मामला ला लेके सवाल उठात नजर आथे। उहें जब संसदीय कार्य मंत्री ले यूपीएससी के बैठक के संबंध में जानकारी ले गिसे त वह साफ तौर में कह दिसे कि सरकार के नियम के आधार में ही कारज करे जाथे, कोनो भी तरह ले कोनो भी नियम के विरुद्ध कारज नहीं करे जाथे। संगे में ही कैबिनेट मंत्री रविंद्र चौबे ह भाजपा के बयान ला बौखलाहट करार दे हे।
उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, पैनल जाता है, बैठक होती है, नाम चयन होता है, इसमें कोई नई बात कहाँ हो गई। मुझे लगता है उनको, उनको परेशान नहीं होना चाहिए।
उहें संसदीय कार्य मंत्री के जवाब ले नाराज भाजपा प्रवक्ता गौरी शंकर श्रीवास ह साफ तौर में कही दे हवे कि यूपीएससी में दखल के बाद भूपेश सरकार ह डगमगा गे हे। एकरे सेती ऐसे तरह के बयानबाजी करे में पीछे नहीं हटत हे। ये बैठक के बाद दूध के दूध पानी के पानी हो जाही अउ छत्तीसगढ़ ला पूर्णकालीन पुलिस महानिदेशक मिल जाही।
देखिए, नियम अंतर्गत अगर होता तो मामला यूपीएससी के अंतर्गत नहीं जाता। समझने वाली बात है कि जो डीजीपी की जो नियुक्ति की गई है पूरी तरह अवैध है और इस बात को हम पहले दिन से कह रहे हैं। और अंततः यहाँ पे यूपीएससी में मामला गया है, उसके बाद ही सरकार में भी खलबली मची हुई है और सारी बातों की पुष्टि हम वहाँ पे यूपीएससी में करेंगे। और हमारा भाई किसी को कार्यभार या फिर पूर्णकालिक डीजीपी की हम मांग करते हैं। छत्तीसगढ़ बहुत ही अति संवेदनशील, यहाँ पे बहुत से ज़िले हैं, नक्सलवाद वाला इफेक्टेड बहुत से ज़िले हैं। ऐसे में इस राज्य में पूर्णकालिक डीजीपी हो, शांति व्यवस्था कायम रहे, कानून व्यवस्था कायम रहे, ये हमारी प्राथमिकता है और सरकार को निश्चित तौर पे पूर्णकालीन डीजीपी की नियुक्ति की जानी चाहिए।
बहरहाल भाजपा भूपेश सरकार कोती ले डीजीपी एन उपाध्याय ला हटा के वरिष्ठ अधिकारी डीएम अवस्थी ला डीजीपी बनाए जाए म सरकार ला घेरे म कोनो भी पीछे दिखाई नहीं देथे। भाजपा ह वर्तमान डीजीपी ला चालू प्रभार दे जाए के बात ला घलो कहे हे। अब देखना होही कि यूपीएससी के बैठक के बाद फैसला ह कोन करवट बैठथे। देश टीवी पर कैमरामैन एस गणेश के संग स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
छत्तीसगढ़ में चार नवा जिला के सृजन के फाइल खुल गए है। 26 जनवरी के एकर घोषणा हो सकत है। फिलहाल अधिकारी है ये बारे में कुछ बताए ले बचत जरूर है, फिर सरकार के तहखाने में नवा जिला के कवायद चलत है। राज्य में चार नवा जिला के संगे में ही दो नवा संभाग के घलो प्रस्ताव है।
जेन नवा जिला के प्रस्ताव बने हे ओमा राजनांदगांव ले काटकर मोहल्ला मानपुर, कांकेर ले अलग भानु प्रतापपुर, रायगढ़ ले अलग करके सारंगढ़ और बिलासपुर ले अलग कर पेंड्रा मरवाही के नाम ले जाथे। बताया जाथे कि कांकेर ला अलग संभाग बना के मां बालोद, कोंडागांव और भानु प्रतापपुर जिला ला जोड़े जा सकत हे। दुर्ग संभाग ले राजनांदगांव ला अलग कर नवा संभाग बनाया जा सकत हे। एमा मोहला मानपुर और कवर्धा जिला ला शामिल करे जा सकत हे।
और जन कल्याण के जितने भी अच्छे काम हो सकते हैं, 26 जनवरी को भी होगा, 28 तारीख को माननीय राहुल जी आ रहे हैं, उनके भी सभा से होगा। और छत्तीसगढ़ की बेहतरी के लिए जो कुछ भी संभव होगा हम और हमारी सरकार करेंगे।
राजधानी में मां शाकंभरी जयंती ला धूमधाम ले मनाए गिसे। एला छत्तीसगढ़ में छेरछेरा के नाव ले घलो जाने जाथे। ओला ही अन्नपूर्णा मां के नाव ले जाने जाथे। मरार समाज ह ओकरे ही खुशी में जयंती पूरा प्रदेश में मनाथे। मरार पटेल समाज के अध्यक्ष आजेंद्र पटेल ह जानकारी देते हुए कहिसे कि छत्तीसगढ़ के संगे ही मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जिहां घलो मरार समाज है ये पर्व ला मनाथे और मां शाकंभरी मरार समाज के इष्ट देवी हरे। ओकरे उपलक्ष्य में मरार पटेल समाज कोती ले शहर में अलगे अलगे जगह निःशुल्क सब्जी साग के वितरण करे जाथे। जयंती के दिन मां के श्रृंगार साग सब्जी ले ही करे जाथे।
आज माता शाकंभरी की जयंती है और पौष पूर्णिमा को माता शाकंभरी माँ की जयंती होती है, जिसे छत्तीसगढ़ में छेरछेरा पुण्य के नाम से जाना जाता है। वही अन्नपूर्णा भगवती शाकंभरी हैं। मरार समाज आज माँ शाकंभरी की जयंती मना रही है पूरे छत्तीसगढ़ में। और छत्तीसगढ़ में नहीं, अन्य प्रदेश जैसे मध्य प्रदेश में भी मरार समाज है जहाँ है वहाँ भी मनाया जा रहा है। और माँ शाकंभरी का जयंती हम इसलिए मनाते हैं कि माँ शाकंभरी हमारी मरार पटेल समाज की इष्ट देवी है और हम लोग इष्ट देवी इसलिए हम उनको मानते हैं क्योंकि वो साग सब्जी अन्न फल फूल जी फूल फल सब्जी की दात्री हैं और इसी कारण हम लोग मरार पटेल समाज उनको इष्ट देवी मान करके उनकी पूजा करते हैं।
छत्तीसगढ़ के राजधानी होए के बावजूद घलो अभी घलो पुलिस थाना में बहुत कुछ बदलना बाकी हवे। सुविधा के अभाव घले होए ले पुलिसकर्मी ह अपन ड्यूटी करे बर पड़ा थे। बात करबो अगर थाना में मूलभूत सुविधा मन के त कई थाना में महिला मन बर अब तक बाथरूम के सुविधा तक उमन ला नहीं मिल पाए।
राजधानी के कमान महिला एसपी के हाथ में आते ही वो ह सबले पहली जमीनी स्टाफ के सुविधा बर काम करे के फैसला ले हे। हर थाना में महिला मन बर एक अलगे बाथरूम बनाए के पहल एसपी नीतू कमल ह करे हे। काबर कि थाना में पुरुष बर तो बाथरूम के व्यवस्था हवे, फिर महिला आरक्षक और पीड़ित मन बर कोनो भी व्यवस्था नहीं है। यही मामला में अब एसपी नीतू कमल ह बताए है कि ये बात में पूरा ध्यान दे जाथे। वह घलो कहिसे कि हर थाना में महिला मन बर अलगे वॉशरूम के व्यवस्था हो, एखर बर घलो सबो थाना प्रभारी मन ला निर्देशित करे गे हे। कुछ जगह मन में पहली ले ही हवे, मगर सफाई और देखरेख के अभाव में ओकर हालात ह बहुत बदतर हवे। जेन जगह में मरम्मत के जरूरत है ओ कारज ला घलो हमन जल्दी ले जल्दी पूरा कर।
आ, इसका पूरा आकलन करेंगे हम लोग, क्योंकि मतलब हमको भी ये निर्देश है कि सभी जगह पर महिलाओं के लिए होना चाहिए और कुछ कुछ थानों से है, अगर कहीं थाने में नहीं है तो उसको भी हम जल्द ये करेंगे और कहीं पर अगर वो कंडीशन ठीक नहीं है तो उसको मरम्मत भी कर कर उसको ठीक भी कर देंगे।
राजधानी Raipur के थाना में अब तक जिहां मूलचूल सुविधा के कमी सामने आथे, उहें यहाँ बैठे और बाथरूम जैसे परेशानी ह घलो आघू आथे, जेला एसपी ह दूर करे के बात ला कहिसे। देश टीवी पर संतोष साहू के संग रीचा सहाय के रिपोर्ट।
Raipur शहर में लगातार महिला मन के ऊपर हुआ अत्याचार, घरेलू हिंसा, मानसिक प्रताड़ना, बलात्कार जैसे मामला बढ़त जाथे, जेला रोके बर राजधानी पुलिस टीम ह बना के अवेयरनेस प्रोग्राम चलाथे, जेमा घरेलू हिंसा और अत्याचार के खिलाफ यौन मामला के जानकारी घलो दे जाथे।
राजधानी में बढ़त महिला अत्याचार के खिलाफ लगातार पुलिस ह जन जागरूकता अभियान चलाथे। ये मामला में अब एसपी नीतू कमल ह कहे है कि Raipur शहर में एडिशनल एसपी आईयूसीडब्ल्यू ओखर पूरा यूनिट ह यहाँ उपलब्ध हवे और ये घलो कहिसे कि ऐसने जतना भी शिकायत आथे ओमा पुलिस ह कार्रवाई करही और आरोपी मन ला गिरफ्तार घलो करे जाथे। संगे म ही महिला मन के अस्मिता बचाए बर घलो लोगन मन ला जागरूक करत हे। उहें ये घलो कहे गिसे कि कुछ टीम बना के स्कूल में घलो भेज के लइका मन ला गुड और बैड टच के घलो जानकारी दी जाही।
आ, हमारे Raipur शहर में एक एडिशनल एसपी आईयूसीडब्ल्यू और उसके पूरे यूनिट मौजूद है यहाँ पर, और जितने हमारे पास इस तरीके से शिकायतें आ रही हैं उसमें त्वरित कार्रवाई करते हुए जितने जल्दी हो सकते हैं गिरफ्तारी कर रहे हैं हम आरोपी के। और इसके अलावा अभी हम लोग कुछ जागरूकता अभियान भी चला रहे हैं। हमारे अलग-अलग महिला पेट्रोल्स बना दिए हैं और वो अलग-अलग एरियाज़ को चिन्हांकित किए वहाँ पर जाकर जागरूकता का ये कर रहे हैं और जहाँ पर इस तरीके से शिकायतें मिल रही हैं वहाँ पर लगातार कार्रवाई भी करेंगे। और हमने स्कूल्स के प्राचार्यों का भी बैठक लिए थे तो वहाँ पर भी हमने वही बताया है कि कुछ भी छोटा भी समस्या है तो हमारे तक लेकर आ सकते हैं इस बात को, और लगातार हमारा भी पुलिस की टीम्स का भी भ्रमण होगा इस एरियाज़ में।
पुलिस ह हर क्षेत्र में लगातार कारज करत हे। उहें महिला मन के अस्मिता ला बचाए बर घलो पुलिस ह लगातार जागरूकता कार्यक्रम चलाथे। देश टीवी पर कैमरामैन संतोष साहू के संग रीचा सहाय की रिपोर्ट।
प्रयागराज में चलत कुंभ मेला में छत्तीसगढ़ के उर्वशी साहू अपन प्रस्तुति दिसे। उर्वशी ह छत्तीसगढ़िया संस्कृति ला कुंभ के मंच ले उत्तर प्रदेश में प्रदर्शित कर खूब वाहवाही बटोइसे। उर्वशी अपन छत्तीसगढ़ी लोकमंच मया के संदेश के पूरा टीम के संग प्रयागराज में है। जी हाँ, वह अपन 16 कलाकार वाले टीम के संग 12 बछर में हवैया महाकुंभ में सुआ कर्मा नृत्य के प्रस्तुति देथे। गौरतलब हवे कि दुर्ग के उर्वशी पहली घलो अपन टीम ला लेके दिल्ली, हरियाणा, उत्तराखंड, लखनऊ, देहरादून, बेंगलोर, केरल और असम जैसे शहर में छत्तीसगढ़ के संस्कृति ला पहुंचा चुके हैं। छत्तीसगढ़ के उर्वशी हा तो वैसे काकरो पहचान के मोहताज नहीं है। परिवार में संगीत और लेखन के संगे में ही अभिनय के महारथी मन ले वह शिक्षा दीक्षा लिसे और अपन करियर बनाए। उर्वशी हा छॉलीवुड के एक मशहूर अदाकारा और संगीतकार घलो हरे।
और ठाकुर जोहारे लाया है संगे और खाइल सुपारी और भेला। रंगो महल मा बैठाओ मालिक रामे रामे हे तोला।
राजधानी के नगर निगम गार्डन में रविवार के संझा बीएमडब्ल्यू कल्चर इवेंट कोती ले एक संगीत में प्रस्तुति दे गिसे, जेमा नवा पुराना दोनों गीत ले कलाकार मन ह समा बांधिन हे। वीएमडब्ल्यू संस्था के लोगन मन ह अपन शानदार प्रस्तुति ले लोगन मन ला मंत्रमुग्ध कर दिन हे। उहें लोग ह घलो कलाकार कोती ले गाए जात गाना म झूमत नजर आइसे। गौरतलब है कि वीएमडब्ल्यू कल्चर इवेंट ले जुड़े लोगन मन ह महीना में दो रविवार सार्वजनिक स्थल में अपन कार्यक्रम करथे, संगे म ही वो ह सामाजिक कार्य में घलो अपन सहयोग करथे। Raipur समेत प्रदेश में सबो जिला में अवैया सात दिन में तापमान ह बाढ़ी। एकर पीछे राजस्थान और पाकिस्तान के ऊपर बनत कम दाब के क्षेत्र है। इही ले पश्चिमी विक्षोभ घलो हुए जेहा मध्य भारत कोती आगू बढ़ी। एकर मध्य भारत में पहुंचे बर तापमान में बढ़ोतरी होही। वर्तमान में रतिया के तापमान ह चौदह डिग्री पहुंच गए है। बादल आए के संभावना ले इनकार नहीं करे जा सके। Raipur में बिहनिया ले ही पारा ह चढ़े हुए रही से दिन में अच्छा गर्मी महसूस होए से मौसम विभाग के आंकड़ा बताथे कि अधिकतम पारा ह तीस दशमलव आठ डिग्री तक जा पहुंचे है। दूसर कूती अंबिकापुर, जगदलपुर, पेंड्रा के पारा ह सात ले आठ डिग्री के बीच रही से। मौसम केंद्र के निदेशक डॉक्टर प्रकाश खरे ह कहिसे कि अवैया कुछ दिन में बारिश घलो हो सकत है, फिर एकर गुजरे के संग तापमान में फिर से कमी आहे। फरवरी के दूसर हफ्ता ले पारा बाढ़ी और फिर गर्मी के दिन आ जाही।
अभी तो देखिए Raipur के लिए अगर हम बात करते हैं दो दिन तक तो यहाँ कोई प्रभाव इसका नहीं दिखेगा। हम लोग रात्रि के तापमान में बढ़त होने की संभावना है, जैसे तापमान बढ़ भी रहे हैं, बारह थे अभी तेरह, आज हमने चौदह रिकॉर्ड किया। कल हम उम्मीद पंद्रह और उसके बाद सोलह डिग्री तक भी सामान्य जो रात्रि के तापमान है वो पहुंचने की संभावना रख रहे हैं, क्योंकि बादल आने की संभावना है और हवाएं जो हैं अभी दक्षिण से आ रही हैं और तापमान में, रात्रि के तापमान में वृद्धि होगी। बादल लगभग ना के बराबर हैं, छत्तीसगढ़ में तो रहेंगे, Raipur के लिए अभी मौसम शुष्क रहेगा और आसमान में बादल खुले रहेंगे, मतलब कोई बादलों की स्थिति यहाँ पर नहीं रहेगी।
अब जात जाते घाव देखथन खबर के सुर्खी मल्ला। कैबिनेट के बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसला में लगही मुहर। 31 जनवरी तक आए सब धान ला खरीदी सरकार। राजधानी के थाना मन में नहीं है लेडीज टॉयलेट, एसपी बोलिस बदलही थाना की सूरत। और छत्तीसगढ़ के उर्वशी हा प्रयागराज में गई से सुआ कर्मा, उत्तर प्रदेश में बिखर ही छत्तीसगढ़िया संस्कृति के झलक। अब आप मन ह deshtv के सबो खबर और कार्यक्रम ला हमारे यूट्यूब चैनल में घलोक देख सकत हव। JOHAR Raipur में आज बस इतना ही। मोला दो विदा, जय जोहार।
ज्यादा से ज्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.